Good evening everyone. तो आजकल एक नया टॉपिक ट्रेंड में है psc cement. काफ़ी लोग मेरे को क्वेश्चन करते रहते हैं और कमेंट करके पूछते रहते हैं कि psc cement क्या है और हमें क्या इसकी छत की ढलाई करवानी होती है। अब ये psc cement क्या है? हमने तो पीपीसी, ओपीसी, तिरपन ग्रेड, तैंतालीस ग्रेड ऐसे सुन रखे हैं। अभी नया ब्रांड कौन सा आ गया psc cement का? तो psc cement क्या है, आज हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और जानेंगे कि psc cement या फिर पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट आखिर होता क्या है और इसका यूज़ कहाँ पे करना है। मेरा नाम है जतिन खत्री, आप सबका स्वागत है Ishaan Designs चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो आज का और जानते हैं स्लैग सीमेंट किसे कहते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर हमारे आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो नीचे कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। तो जनरली तो हम सिर्फ दो तरीके के सीमेंट काम में लेते हैं, एक तो ओपीसी, दूसरा पीपीसी। एक ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट और दूसरा पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट। दो ही सीमेंट हम जनरली घर में काम में लेते हैं, तिरपन ग्रेड, तैंतालीस ग्रेड या तैंतीस ग्रेड का, जो छत ढलाई के अंदर काम होता है। जो नया ये सीमेंट आया है इसको psc cement बोलते हैं। psc cement नया नहीं है, ये काफ़ी टाइम से यूज़ आता है। ये एक वाटरप्रूफ सीमेंट या फिर हाइड्रोलिक सीमेंट का एक पार्ट है, यानी कि हाइड्रोलिक सीमेंट का एक टाइप है। अब हाइड्रोलिक सीमेंट किसे कहते हैं? हाइड्रोलिक सीमेंट की प्रॉपर्टी होती है कि वो पानी को अपने अंदर नहीं आने देता। तो ये तो बहुत अच्छी बात हो गई कि हमें वाटरप्रूफिंग सीमेंट मिल रहा है। तो PSC cement waterproofing chemical agent यानी कि वाटरप्रूफिंग केमिकल प्रॉपर्टी के साथ में आता है, जिससे हमें ये बेनिफिट होता है कि पानी वाले एरिया के अंदर हम इस सीमेंट का अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और पानी की हमें कोई भी समस्या नहीं मिलेगी। तो ये बहुत बड़ी खासियत है इसकी। तो psc cement आखिर होता क्या है? psc cement का पूरा नाम है Portland slag cement. Slag, slag किसे बोलते हैं हम पहले उसको समझते हैं। स्लैग जो होती है, जैसे मेटल के ओर होते हैं, मेटल ओर यानी कि लोहा अगर निकल रहा है, हम अगर इस्पात निकालते हैं तो कच्चा जो इस्पात निकलता है वो चट्टानों के अंदर से निकलता है। तो जो चट्टान और इस्पात मिलके जब चिपकते हैं तो उनको अलग करने के लिए हम एक प्रोसेस काम में लेते हैं जिसके अंदर हीटिंग होती है। तो हीटिंग से जब और निकलता है बाहर, और यानी कि जो लोहा निकलना होता है बाहर, वो लोहा बाहर आता है और जो पीछे बचा हुआ कचरा होता है, चट्टानों का जो राख बची होती है, उसको हम स्लैग बोलते हैं। क्योंकि स्लैग के अंदर मेटालिक प्रॉपर्टी ज़्यादा होती है तो उसके अंदर एल्यूमिनियम और सिलिकॉन की प्रॉपर्टी भी बहुत ज़्यादा होती है। तो जो ये राख बनती है या स्लैग बनता है, स्लैग के अंदर मेटालिक प्रॉपर्टी ज़्यादा होती है, जो एल्यूमिनियम और सिलिका की प्रॉपर्टी ज़्यादा होने का बहुत बड़ा फ़ायदा है। तो यही राख को यूज़ करके हम इसका इस्तेमाल सीमेंट बनाने में कर रहे हैं। सीमेंट बनाने में क्या फ़ायदा है हमें इससे?
एक तो एल्यूमिनियम कंटेंट और सिलिकॉन कंटेंट जो सीमेंट के लिए बहुत ही बड़ा फैक्टर है, वो फैक्टर इसके अंदर हमें इजीली मिल जाता है। तो बजाय राख मिलाने के हम जब स्लैग का यूज़ करते हैं तो हमें सीमेंट का कंटेंट भी कम करना पड़ता है, यानी कि जनरली हम 35 परसेंट तक ही सीमेंट में राख मिलाते हैं। इसके अंदर हम 70 प्रतिशत तक स्लैग मिला सकते हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से स्लैग का इस्तेमाल ज़्यादा होता है और एनवायरनमेंट के अंदर जो CO2 जो निकल रही होती है इसकी इमिशन की वजह से वो भी कम होती है और राख का भी इस्तेमाल हो जाता है। तो यानी एक तो एनवायरमेंटल फ्रेंडली है, पानी से इसका हमला ये रोक सकता है और साथ में बचा हुआ कचरा भी इस्तेमाल कर रहा है, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा बेनिफिट है। तो यही है PSC cement, Portland slag cement. तो मैंने आपको डेफिनेशन समझा दी है। अब इसका हम क्या करें, हमें कहाँ पे इसका यूज़ करना है और ये हमें कितनी प्राइस में मिलता है, ये भी बहुत बड़ी बात है। जो PSC cement की प्राइसिंग है वो OPC के बराबर है और पीपीसी सीमेंट से थोड़ी ज़्यादा है, सिर्फ इसमें इतना ही फ़र्क है। ये तकरीबन आपको OPC सीमेंट के प्राइस में अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन PSC cement इजीली अवेलेबल नहीं होता, इसकी वजह से इसकी प्राइसिंग में थोड़ी इंक्रीमेंट आती है, यानी कि जो उसका प्रोडक्शन है वो अभी कम होने की वजह से इसकी प्राइसिंग थोड़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है compare to OPC cement. OPC और पीपीसी सीमेंट बड़े इजीली अवेलेबल हैं, आपके शहर में मिल जाएंगे, लेकिन PSC cement सिर्फ कोस्टल एरिया, कोस्टल एरिया यानी कि समुद्री तटों के आसपास के एरिया में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो अब तो बात आई कि OPC और पीपीसी सीमेंट तो हम जनरली यूज़ कर रहे हैं, तो वो उनका रिजल्ट इतना अच्छा है, तो हम PSC cement क्यों यूज़ करें और उसकी स्ट्रेंथ कितनी आएगी इन कंपेयर टू OPC और पीपीसी के। पीपीसी और OPC सीमेंट हमें बेसिकली 33 ग्रेड, 43 ग्रेड या तिरपन ग्रेड की स्ट्रेंथ देते हैं। जब हमें तैंतालीस तैंतीस ग्रेड, तैंतीस पास्कल, तैंतालीस पास्कल और तिरपन पास्कल का इफेक्टिव स्ट्रेंथ आता है हमें 28 दिन के बाद, तो इतनी स्ट्रेंथ वो 28 दिन के अंदर देते हैं। तो जो PSC cement है, PSC cement के अंदर मिनिमम हमें 33 ग्रेड के सीमेंट के अंदर जो स्ट्रेंथ आती है, यानी कि 33 पास्कल की जो हमें स्ट्रेंथ मिलती है वो मिनिमम अचीव होती है। मैक्सिमम ये 53 ग्रेड से भी ज़्यादा जा सकता है। शर्त ये है कि इसका इस्तेमाल सही से होना ज़रूरी है। अब हम बात कर लेते हैं PSC cement का इस्तेमाल हमें कहाँ करना है, जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ है और हमें जानना है इसके बारे में बहुत ज़रूरी है। PSC cement की खासियत है कि वो हाइड्रोलिक सीमेंट है, यानी कि हाइड्रोलिक सीमेंट यानी वो पानी का बचाव कर सकता है, केमिकल अटैक से बच सकता है। इसके ऊपर अगर पानी इकट्ठा अटैक करे तो ये ख़राब नहीं होगा। तो इसका एक बेनिफिट सीधा सीधा है कि डैम वगैरह जो बनते हैं, गवर्नमेंट टेंडर के अंदर जो पानी बन भरने के लिए जो डैम बनते हैं वो हमेशा पानी में डूबे रहते हैं। तो डैम बनाने के लिए PSC cement का इस्तेमाल किया जाए तो वो ख़राब नहीं होंगे और लंबे टाइम तक चलते रहते हैं और उसमें मेंटेनेंस बहुत कम होती है। इसका क्या कारण है मैं आपको समझाता हूँ। क्योंकि PSC cement के अंदर एल्यूमिनियम और सिलिकेट दो ऐसे पदार्थ पहले से अवेलेबल होते हैं जो सीमेंट के अंदर हमें अलग से मिलाने पड़ते हैं पीपीसी और ओपीसी सीमेंट के अंदर। लेकिन इसके स्लैग के अंदर एल्यूमिनेट और सिलिकेट दोनों इस मात्रा में, इतनी मात्रा में अवेलेबल होते हैं कि अगर जैसे ये पानी के टच में आते हैं तो ये एक ग्लू निकालते हैं जो कि सीमेंट को आपस में जोड़ता है। तो जैसे ही ये पानी के टच में आते हैं तो वो एकदम चिपकने शुरू हो जाते हैं, यानी कि उसके जो कण होते हैं आपस में सीमेंट के वो बहुत ज़्यादा डेंस हो जाते हैं, खुद से ही चिपकने लगते हैं। तो जो सीमेंट अपने अंदर पानी को घुसने नहीं देगा तो वो सरिये को सड़ाएगा नहीं। अगर सरिया नहीं सड़ेगा तो आपका सीमेंट जो आपका स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है। तो psc cement की ये खासियत है, जैसे वो पानी के टच में आएगा उतना वो स्ट्रांग होता जाएगा। तो इसकी इफेक्टिव स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है और ये खुद को रिसाइकल कर सकता है अपने इस बेनिफिट की वजह से, एल्यूमिनियम और सिलिकेट की वजह से। तो इसकी मजबूती बहुत अच्छी है और ये लंबे टाइम तक इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। इसीलिए इसका इस्तेमाल पानी के अंदर ब्रिज बनाने के लिए या समुद्री तटों वाले एरिया में या फिर ऐसा समझिए कि डैम बनाने के अंदर किया जाता है। तो इसका इस्तेमाल मोस्टली उन एरिया में किया जाता है, लेकिन हम अपने घर बनाने के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके वहाँ पे psc cement इजीली अवेलेबल है और अच्छी प्राइस में अवेलेबल है तो इस पे आप ज़रूर जा सकते हैं। इसको छत ढलाई में, फाउंडेशन में, डीपीसी भरने में आप काम में ले सकते हैं। जहाँ पे पानी की मार पड़ती है वहाँ पे आप इसको काम में ले सकते हैं, या फिर आप प्लास्टर के अंदर भी काम में ले सकते हैं जहाँ पे पानी की डायरेक्ट छांटे बाहर आते हैं या फिर उससे मार पड़ती है पानी की। तो उससे हमें बेनिफिट ये होगा कि पानी से हमारा बचाव हो जाएगा और हमारा सीमेंट भी बहुत मजबूत रहेगा और स्ट्रक्चर भी बहुत मजबूत रहेगा। तो ये सारी बात थी psc cement के बारे में, जितनी मैंने रिसर्च करी थी मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा अगर आपको कुछ भी कमेंट या फिर कुछ जानकारी चाहिए तो मेरे को नीचे कमेंट में पूछें तो मैं आपको उसका सॉल्यूशन दूंगा। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगी psc cement की कौन सी कौन सी ब्रांड है जो फेमस है, हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। लेकिन टॉप टेन ब्रांड में आपको अभी भी बता दूं, जेएसडब्ल्यू है, बिरला सीमेंट है, अल्ट्राटेक है और उसके बाद अंबुजा सीमेंट आता है। उसके अलावा काफ़ी सारी psc cement की ब्रांड है जो भी फेमस है, लेकिन जेएसडब्ल्यू और बिरला इसके अंदर नंबर वन लीडिंग प्लेयर है psc cement के अंदर। तो आज के वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसके अलावा आपको कुछ भी डाउट हो तो मेरे को नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।